हेलो दोस्तों, जय हिंद and I welcome to our YouTube channel Unique Academy by Aryan Sharma. आज हम बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी डिस्कस करेंगे सत्येंद्र सिवाल। आपने इनका नाम कहीं काफ़ी एक हफ्ते पहले हाईलाइटेड रहा है न्यूज़ में, आपने कई सेशंस में इनका नाम ज़रूर सुना ही होगा। तो आज इन्हीं के ऊपर एक सेशंस करेंगे और इनको किस तरह से किस किस चार्ज के अंदर अरेस्ट किया गया है और कहाँ पे ये वर्क करते थे उसके बारे में आज पूरी कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तो watch this video till end and like share subscribe to our channel and support us. दोस्तों, रशिया मॉस्को में Indian Embassy में एमटीएस लेवल पर कार्य करने वाले एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है सत्येंद्र सिवाल, जो कि 2021 से वहां पे काम कर रहे थे। रिसेंटली उनको उत्तर प्रदेश में उनके घर से यूपी पुलिस के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने अरेस्ट किया है। एटीएस को कुछ टिप्स मिली थी कि जो आईएसआई हैंडल्स हैं वो एक तरह से अपने Indian Embassy में जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको अपनी तरफ मिला रहे हैं, या तो उनको छोटे-छोटे जो एम्प्लॉयज़ हैं या तो उनको हनी ट्रैप के चक्कर में या फिर मनी, मनी के थ्रू आईएसआई एजेंट बना रहे हैं। सत्येंद्र सिवाल को स्टेटमेंट लीक के लिए बुलाया गया था यूपी पुलिस एटीएस के द्वारा। सत्येंद्र सिवाल को जब UP ATS ने पूछताछ के लिए बुलाया था तो अपने उन्हों-, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में सारी चीज़ें, उन्होंने जितनी भी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान को पास करी थी सारी चीज़ें उन्होंने UP ATS को बता दी थी। तो ये सब चीज़, ये सब बारे में इनके बातें तो आ, आ रही थी और जो कि न्यूज़ में काफ़ी समय से हाईलाइटेड रही हैं एक हफ्ते पहले, और अभी इस पर काफ़ी जांच चल रही है। आगे थोड़ा आगे बढ़ने से पहले हम सत्येंद्र सिवाल के बारे में जान लेते हैं कि इनकी, अम, मतलब नियुक्ति किस प्रकार हुई, वो सब जान लेते हैं। ठीक है, मॉस्को Indian Embassy में एज अ सिक्योरिटी असिस्टेंट के रूप में ये कार्य कर रहे थे। ये हापुड़ उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। Indian Embassy में सिक्योरिटी असिस्टेंट का मुख्यतः काम अपने बड़े अधिकारियों के साथ रहना, कहाँ मीटिंग होगी, कौन सी फाइल किस देश के एम्बेसी के साथ शेयर की जाएगी, यही सब वर्क रहता है। साथ ही साथ कह सकते हैं कि अगर आप किसी बड़े एम्प्लॉय के साथ अगर आप वर्क करते हो तो जाहिर सी बात है आपके हाथ में कभी ना कभी फ़ोटोकॉपी कराते वक्त या कभी ना कभी ही कॉन्फिडेंशियल फाइल्स आपके हाथ में हाथ में लगेगी ही, या तो आपका बड़ा अफसर आपको फाइल पास करेगा कि उस अफसर को देना है, तो उसी में इनके पास सारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशंस लग जाती थी याद, जो कि ये पाकिस्तानी, पाकिस्तान को आईएसआई एजेंट के रूप में पास कर देते थे। तो अब आप सोच रहे होंगे कि 2021 से वहाँ पे नियुक्ति हुई है, तो देखिए देश में, देश में कई सारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशंस इन्होंने पास करी होंगी भारत और रशिया के बीच की। तो आप सोच रहे होंगे कि 2021 में अब तक कितनी फाइलें आईएसआई एजेंट को ये शेयर कर चुके होंगे। इससे देश की विदेश नीतियों पर गलत असर पड़ेगा। ये भी एक बहुत ही बहुत बड़ा मुद्दा है कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो किस प्रकार से ट्रैप में फंस जा रहे हैं, आईएसआई एजेंट्स के रूप में कन्वर्ट हो जा रहे हैं। एटीएस यूपी ने अपने प्रेस नोट में क्या कहा और किन बातों पे उन्होंने जोर दिया, आज हम उस पर अब थोड़ा बात कर लेते हैं। विभिन्न गोपनीय स्रोतों से अब क्या-क्या बातें पता चली हैं। एटीएस उत्तर प्रदेश को विभिन्न गोपनीय स्रोतों से ये सूचना प्राप्त होती है हो रही थी कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के हैंडलरों द्वारा कुछ नाम, कुछ नाम के मतलब कि कंफर्म नहीं किया गया था नाम, कुछ नाम के व्यक्ति विदेश मंत्रालय भारत सरकार के कर्मचारियों को बहाल बहला फुसला कर या धन का लालच देकर भारतीय सेना से संबंधित भारत की स्मारक और रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण गोपनीय और प्रति-, प्रतिषेधित सूचनाएं प्राप्त की जा रही हैं, जिससे भारत की आंतरिक और उनकी सुरक्षा पर एक बड़ा प्रहार हो सकता है, एक बड़ा खतरा उत्पन्न हो सकता है। एटीएस उत्तर प्रदेश ने इस सूचना को विकसित, विकसित करने हुए सूचनाओं को इलेक्ट्रॉनिक एवं भौतिक सर्विलेंस के माध्यम से साक्ष्य का संकलन किया तो पाया कि सत्येंद्र सिवाल पुत्र जय जयवीर सिंह जनपद हापुड़ के नाम का एक व्यक्ति जो कि विदेश मंत्रालय में भारत सरकार के एमटीएस लेवल पे कार्य कर रहा था, वो इसमें शामिल है। इस प्रकार से ये पूरा UP एटीएस ने एक प्रेस नोट रिलीज़ किया है। अब समझ लेते हैं कि Indian Embassy में पोस्ट किस प्रकार से होती है और किस किस रैंकिंग में लोगों की भर्तियाँ होती हैं, कौन कौन से एम्प्लॉयज़ अलग अलग लेवल्स पे वहाँ पे चुने जाते हैं। तो फर्स्ट टॉप रैंकिंग पोस्ट है आपकी वहाँ पे इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर्स की, जो कि यूपीएससी से सेलेक्ट होके आते हैं। सेकंड वहाँ पे जो हाईएस्ट रैंकिंग पोस्ट होती है वो ये होती है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की, जो कि एसएससी सीजीएल के थ्रू वहाँ पे सेलेक्ट होके आते हैं। ये दो टॉप मोस्ट पोस्ट होती हैं। इनके बाद नीचे आती हैं third third top most post या क्लर्क लेवल की पोस्ट कह सकते हैं, जिसमें कि स्टेनो होता है, ड्राइवर होता है या सिक्योरिटी स्टाफ और एमटीएस स्टाफ भी इसी की इसी के अंडर में आता है थर्ड लेवल पे। तो इसी के अंडर एमटीएस स्टाफ में ही इंडियन बेस्ड सिक्योरिटी असिस्टेंट होता है, जो कि हमारा कह सकते हैं ऑफिस अटेंडेंट लेवल का एक वर्क होता है। Indian based security assistant equal to office attendant level, ये दोनों ही बराबर होते हैं। तो इसी पोस्ट पे सत्येंद्र सिवाल इंडिया की बेस्ड पे वहाँ सिक्योरिटी असिस्टेंट के रूप में 2021 से कार्य कर रहा था। तो इस पोस्ट पर भी लोग के लोगों के पास कभी-कभी सेंसिटिव चीज़ें आ जाती हैं, दोनों देशों के बीच किस प्रकार बातचीत चल रही हैं वो सब सेंसिटिव बातें हाथ लग जाती हैं। तो इस पे UP एटीएस ने क्या-क्या कहा और सारी चीज़ें आपको एक बाद में बता दिया गया है। एक बात और, अगर रशिया को भारत के साथ ऑफिशियल कम्युनिकेशन करनी भी है तो पहले वो Indian Embassy जो मॉस्को में वहाँ कांटेक्ट करेगी, या तो इंडियन इंडिया को रशिया से बात करनी है तो इंडिया को दिल्ली में मौजूद इंडियन रशिया एम्बेसी से कांटेक्ट करना पड़ेगा। तो एक प्रकार से दोनों देशों को अगर एक दूसरे से कांटेक्ट करना है तो पहले वो उन देशों की वहाँ पे मौजूद एम्बेसीज को कांटेक्ट करेंगी, फिर वो दूसरे देश से आप कांटेक्ट कर पाएंगे। सत्येंद्र सिवाल ने जो किया है आप उसे देशद्रोह भी बोल सकते हैं। और सेक्शन 121 A of the Indian Penal Code, section 3, 5 and 9 of the officer official secret act 1923 के अकॉर्डिंग इन पर इल्ज़ाम लगाया गया है और इन्हीं को मुख्य आरोप, इन्हीं धाराओं के अंदर इन्हें मुख्य आरोपी घोषित किया गया है। दो मुख्य कारण बताया जा रहा है इस केस के अंतर्गत, जो कि हो सकता है आगे आने वाले केसेस में डिस्क डिस्कस में पता चलेगा, डिटेल डिस्कस में आगे पता चलेगा। हनी ट्रैपिंग हो सकती है या फिर मनी के थ्रू इनको अपने एजेंट के रूप में कन्वर्ट कर रही है पाकिस्तान। मैं आपको ये वीडियो के लास्ट में एक बात क्लियर कर देता हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में जितने भी ऑफिसर्स मॉस्को के लिए भेजे जाते हैं इंडिया की तरफ से Indian Embassy में, वो पूरी तरह से पोस्ट मतलब कि उनका जो पास्ट प्रोफाइल होता है वो एक प्रकार से पूरा चेक किया जाता है कि ऑफिसर्स कैसा है, करप्ट तो नहीं, करप्ट तो नहीं है। और मॉस्को में सत्येंद्र सिवाल जैसे लोगों को पाकिस्तान की आईएसआई अपनी बातों में कन्विंस कर लेती है तो भारत के लिए चिंता का विषय है। आज की वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक प्रकार से दो तीन टॉपिक यहाँ पे आपके लिए कवर हो गए हैं कि कौन-कौन से आर्टिकल्स और कौन-कौन से सेक्शन के अंदर इनको सज़ा सुनाई गई है, और UP एटीएस ने क्या क्या कहा और ये कहाँ के निवासी हैं और किस किस लेवल पे अलग अलग कैटेगरीज में कौन कौन सी टॉप मोस्ट पोस्ट होती हैं और सेकंड मोस्ट पोस्ट और थर्ड मोस्ट पोस्ट उस पर कौन कौन सी भर्तियाँ होती हैं, वो सारी आज इसमें थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था। वैसे तो आप एक हफ्ते पहले इस न्यूज़ को काफ़ी हाईलाइटेड है और काफ़ी बार आप इसके बारे में जान चुके होंगे, पर आज की वीडियो आपने लास्ट तक देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आज की वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके ही हमें support करिएगा। जय हिंद, नमस्कार।